हाय गाइस, आज का हमारा पाठ है कबीर और इसमें हम पहला पद कर रहे हैं। तो यहाँ पर यह पद लिखा है कबीर जी के द्वारा। कबीर कहते हैं कि परमात्मा एक है। परमात्मा को लोग अलग-अलग मानते हैं, भिन्न-भिन्न मानते हैं, वे लोग अज्ञानी हैं कबीर के अनुसार। इस सृष्टि में जो पानी है, वायु है और ज्योति है, सभी एक ही तत्व से आती है, यानी कि इस संसार का रचयिता जो है, बनाने वाला जो है, वह एक ही है। कैसे है एक, यह उन्होंने बताया है कि एक ही खाक गढ़ई सब बांढई, एक ही कोहरा साना। कैसे है कि बढ़ई लकड़ी को काट सकता है, लेकिन उसमें जो लक आग है उसको नहीं काट सकता है, क्योंकि वह सारे संसार में एक ही है। उसी प्रकार से जो ईश्वर हैं वह सारे संसार में व्याप्त हैं, उसे कोई भी खत्म नहीं कर सकता या काटा नहीं जा सकता। फिर वे कहते हैं, जैसे ही बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अग्नि न काटे कोई, सब घटी अंतरी तू ही व्यापक धरई स्वरूपी होई। वह ईश्वर जो है हर घट के भीतर है, यानी हर इंसान के भीतर है और अलग-अलग स्वरूप उसने धारण कर रखे हैं। यानी देखने में लगता है कि उसके अलग-अलग स्वरूप हैं, लेकिन ईश्वर जो है वह एक ही है और सभी प्राणियों के भीतर रहता है। फिर वह कहता है, मनुष्य को संबोधित करते हुए कहता है कि हे मनुष्य, संसार के मायामय रूप को देखकर यह सारा संसार लुब्ध हो गया है। लुब्ध हो गया है यानी आकर्षित हो गया है, और तू इस झूठी माया पर क्यों गर्व करता है। प्रभु प्रेम में दीवाने कबीर कहते हैं कि जो लोग माया मोह से मुक्त हो जाते हैं उन्हें किसी प्रकार का भय नहीं रहता है, उन्हें किसी भी प्रकार का भय दुखी नहीं कर सकता, व्याप्त नहीं कर सकता है। इस स्टेंजा की विशेष अगर हम देखें, विशेषता की बात करें तो कबीर की वाणी में प्रखर आत्मविश्वास है और अपनी बात को आत्मविश्वास से वो कहते हैं। हम तो, यह शब्द जो है इसमें निर्भीकता उनकी दिखाई देगी आपको, यानी निडरता उन्हें है, निडर हैं वो, उन्हें कोई भय नहीं है, कोई किसी प्रकार का डर नहीं है। ब्रह्म की एकता और उसी से जगत के सृजन का विचार जो है यहाँ पर व्यक्त किया गया है। एक एक में यमक अलंकार है, यानी दो अर्थ हैं।